गाइस तो सभी जिलों के पेपर अपने पास आ गए हैं एंड मैंने आप सभी को याद है कि बोला था कि आप सभी कमेंट करो एंड then मुझे पता चल गया है कि किसका क्या रहा था, ठीक है। एंड उसके बाद अपन लोगों ने क्या किया है कि सबसे ज़्यादा जिलों के जो पेपर है, कॉमन क्वेश्चंस हैं, उनको उठाकर एक सर को दिए थे पेपर, जो कि भोपाल के सर हैं। उन्होंने फिर बताया कि हम लोगों ने ये ये सेट दिए थे कि इन लोगों से कि ये प्रिंट मतलब इन क्वेश्चंस को उठाकर कन्वर्ट करना है। तो देखो हर ज़िले में कुछ क्वेश्चंस दिए थे, मतलब सिक्सटी प्लस नंबर के क्वेश्चंस दे दिए थे कि यही पेपर आने वाले हैं, ठीक है। मतलब इन्हीं क्वेश्चंस को आपको हर पेपर में डालना है और ये क्वेश्चन आपको हर पेपर में मिल जाएंगे। ऐसे ऐसे करके अपने पास अभी चौंतीस जिलों के पेपर आ चुके हैं एंड ये चौंतीस जिलों के पेपर आपको दो या तीन पेपरों में अपन लोग कंप्लीट करा देंगे, है ना। देखो वहाँ पर तो अभी पहले ये नंबर नंबर लिख के आ गया है, मतलब आप सभी स्कूल जाते होगे तो ऐसा नंबर कुछ मिल जाता होगा, है ना। चलो तो सबसे पहले अपन लोग इनके आंसर्स देख लेते हैं गाइस, ठीक है। अपन लोग सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि यही पेपर यही क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं वहाँ पर, ठीक है। चलो फर्स्ट क्वेश्चन है अपना कि 6 ग्राम यूरिया को 180 ग्राम जल में घोला गया है तो यूरिया के मोल प्रभाज होंगे, ठीक है। आपको बताना है 6 ग्राम यूरिया को 180 ग्राम यूरिया में घोला गया है तो उसके मोल प्रभाज होंगे। तो गाइज इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाले का, आपको पता होना चाहिए, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा आपका 0.1 बाई 10.1। तो इसका ये राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। गाइस सभी लोग टिक कर लो, सभी लोग याद करते चलो यहाँ से, बिकॉज आपका हर आ, मतलब जो सेट है, आपके जो भी जिले में पेपर आए ये क्वेश्चंस आपको मिलने ही मिलने हैं, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, है ना। क्योंकि अपन लोगों ने जो फिजिक्स के पेपर दिए थे गाइस, सभी बच्चों का पूरा पूरा पेपर आया है, पूरा पूरा पेपर आया है। और जिस किसी को भी अब आपको जो पेपर चाहिए तो अपने शहर का नाम इस बार फिर से लिख देना, अपन लोग फिर से उतने शहर के पेपर मंगवाएंगे। एंड सब्सक्राइब, जो लोग सब्सक्राइब करेंगे बस उन्हीं के पेपर आएंगे। तो सब्सक्राइब, क्योंकि मुझे नोटिफिकेशन आता है किस बच्चे ने सब्सक्राइब किया है किसने नहीं किया, तो आपको कमेंट करके सब्सक्राइब करना है, तभी आपका एक परफेक्ट कॉमेंट माना जाएगा, ठीक है। चलो, और सभी अपने फ्रेंड वगैरह से सभी से करवा दोगे तो और अच्छी बात है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल का स्थिरांक, सेल का स्थिरांक इकाई है। गाइस अब एक चीज़ और बताएं कि आपको लग रहा होगा कि भैया ये तो अलग-अलग मतलब, आ, मतलब ऐसे क्वेश्चन आपको दूसरे सेटों में भी मिले हैं क्या, तो देख सकते हो, आपको दूसरे सेट भी बता देते हैं। आ, ये देखो, ठीक है। अब आप बोलोगे कि भैया ये आपने इसी की फ़ोटो कॉपी निकलवा ली, तो इसकी फ़ोटो कॉपी कैसी निकल सकती है। ये देखो कैसे प्रिंट है, टिक लगा हुआ है, है ना, फॉन्ट देख सकते हो कैसे कुछ है। तो ये हर जगह इस कॉमन क्वेश्चंस आ रहे हैं एंड ये ही अकेला नहीं और भी पेपर रखे हुए हैं। देखो ये पेपर हो गया एंड उसके बाद यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पेपर्स रखे हुए हैं, ठीक है। तो सभी जगह ये क्वेश्चंस तो कॉमन है ही, है ना। ये क्वेश्चंस कैसे हैं, कॉमन है, ठीक है। ये क्वेश्चंस कैसे हैं, कॉमन, ओके। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि जिगलर नाटा उत्प्रेरक है, जिगलर नाटा उत्प्रेरक है, किसका उत्प्रेरक है गाइस? बहुत इजी है ये, T I C L three A L C H three और होल थ्री, ठीक है, फर्स्ट वाला इसका इज द राइट आंसर. फिर है F E C O five की आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था है, क्या है इसकी ऑक्सीकरण अवस्था? तो इस फोर्थ वाले का आंसर हो जाएगा जीरो। क्या हो जाएगा गाइस? जीरो हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्लोरोफिल का सूत्र है, क्लोरोफिल का सूत्र क्या होता है? इसमें गाइस एक चीज़ बताए ना कि आपको राइट आंसर मतलब जो ऑप्शन देना चाहिए था, बेसिकली इसमें वो ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जो क्लोरोफिल का नॉर्मल सूत्र होता है, आपको बेसिक नॉलेज के लिए बता दें कि उसका सूत्र जो होता है इधर ही पे लिख देते हैं, ठीक है, सी फिफ्टी फाइव, ठीक है, C fifty five H seventy two, ठीक है, उसके बाद O five and N four, फिर एम जी मैग्नीशियम, ठीक है। मेन सूत्र ये होता है, पर इन लोगों ने ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है, बाकी इसका अलग अभिक्रिया करके आंसर आ सकता है, लेकिन मेन आपका आंसर राइट ये वाला है, ठीक है, यही आपको करना है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निश्चेतक के रूप में उपयोगी है, निश्चेतक के रूप में उपयोगी है, तो इसका हो जाएगा सी टू एच फाइव, ये ओ फिर बॉन्ड फिर सी टू एच फाइव, ठीक है, ये वाला कर लेना है, C two H five bond O and C two H five. Okay, next question देख लेते हैं, सेवेंथ वाला क्वेश्चन, मिथाइल एल्कोहल को कहते हैं, जो मिथाइल एल्कोहल है क्या कहते हैं? देखो मिथाइल एल्कोहल को वुड स्प्रिट या वाइन या फिर मोलेसिस या फिर कार्बो कार्बोलिक एसिड या कार्बोलिक, इसको अम्ल भी बोल सकते हैं, एसिड भी बोल सकते हैं, ठीक है, डायरेक्ट एसिड भी लिख देते हैं। ओके, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा हो जाएगा वुड स्प्रिट। इसको नेक्स्ट उसमें भी पूछा जा सकता है, वुड स्प्रिट की जगह कुछ और भी लिखा आ सकता है, लेकिन आपको ये देख लेना है कि अगर स्प्रिट लिखा है तो आंसर आपको स्प्रिट ही रिलेटेड लगाना है, क्योंकि वुड की जगह कुछ और भी लिखा आ सकता है ना। चलो बेसिक नॉलेज भी देते जा रहे हैं यार आपको कि कुछ भी आपका हो जाए कि जैसा फिजिक्स का पेपर कुछ बच्चों का बिगड़ा है तो chemistry का तो बिल्कुल ना बिगड़े, है ना, और जिनका अच्छा गया है तो chemistry का ही बहुत अच्छा जाए, क्योंकि बहुत कम बच्चों का बिगड़ा है ना। एंड गाइज बहुत सारे शहर के आपके पेपर आ गए हैं तो उनके तभी मिलेंगे जब आप सब्सक्राइब करके कमेंट करोगे, ठीक है। एंड एक बच्चे से सब्सक्राइब हर तभी सब्सक्राइब आपका कमेंट सक्सेसफुल माना जाएगा जब आप तक सब्सक्राइब नहीं करोगे, मतलब सब्सक्राइब करोगे, ठीक है। शुद्ध जल की मोललता है, ठीक है, शुद्ध जल की, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि लास्ट टाइम पे अगर क्या पता कि सभी जिलों के पेपर अलग-अलग से आ जाएं तो टेलीग्राम ज्वाइन करके रखना, ठीक है। चलो शुद्ध जल की मोललता है, शुद्ध जल की मोललता ये तो कॉमन क्वेश्चन है, 55.6, ठीक है, यहाँ पर लिखते नहीं बन रहा है, 55.6, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस, पता है आप लोगों के लिए वीडियो रात को 2 बजे शूट हो रही है, सोच सकते हो यार कितनी मेहनत मशक्क़त लगती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव का मान कितने वोल्ट होता है, जल्दी से बताओ कितने वोल्ट होता है। तो वो हो जाता है वन वोल्ट, कितना, एक वोल्ट, ठीक है, एक वोल्ट हो जाता है answer. Standard hydrogen electrode potential is one volt, ठीक है, ओके। अब कहोगे भैया ये इंग्लिश में क्यों है, तो इंग्लिश में भी आते हैं क्योंकि आप, आपके शहर बस में नहीं इंग्लिश आए, कि कई बहुत कम शहरों में इंग्लिश में आंसर नहीं छपवाए, क्योंकि वहाँ जो वो <laughs> मेहनत नहीं करना चाहते ना लोग कि इंग्लिश में हिंदी में कौन ही छपवाए, तो इंग्लिश वाले हिंदी अलग वाले, क्योंकि मेहनत लगती है उसमें। तो काफ़ी शहरों में तो मैक्सिमम शहरों में छपे हुए हैं हिंदी और इंग्लिश में, लेकिन कई जगह अकेले हिंदी, कई जगह अकेला इंग्लिश, तो अब क्या ही कर सकते हैं अपन, है ना। धातुओं F E C O N I को धातु मतलब F E C O N I, इसको क्या बोलते हैं, आपको इंग्लिश में भी पता होना चाहिए और हिंदी में भी पता होना चाहिए। तो इसको metals F E C O N I are known as लोह चुंबकीय पदार्थ, है ना। क्या हो जाता है, लोह चुंबकीय पदार्थ। जैसे यहीं पर लिख देते हैं, नहीं तो यहाँ इसमें लिख देना, क्या ही दिक्कत है, इसका इसका ठीक है बराबर ही होगा, लोह फिर उसके बाद चुंबकीय पदार्थ, है ना, चुंबकीय पदार्थ, ये लो, ये भी हो गया। उसके बाद को ल्यूनर कॉस्टिक कहते हैं, ठीक है, को लूनर कॉस्टिक कहते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा lunar caustic is called, lunar caustic is called. तो इसका आंसर अपन लोग लिख देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा आपका, यहाँ पर बन जाएगा कि नहीं बनेगा, सिल्वर नाइट्रेट लिखना है तो बन जाएगा आई थिंक, है ना, सिल्वर फिर उसके बाद नाइट्रेट, है ना, नाइट्रेट, ये हो गया, दिख रहा है ना, हाँ चलो ठीक है। नेक्स्ट है एस एन वन अभिक्रिया पद में पूर्ण होती है। एस एन वन अभिक्रिया कितने पद में पूर्ण होती है, सिंपलीफाई दो पद में पूर्ण होती है, तो बनना चाहिए, कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। ईथर का सामान्य सूत्र कितना होता है, ये है थोड़ा सा टफ, थोड़ा थोड़ा सा बस है ना, तो यहाँ पर ना लिख के यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है, नहीं तो यहीं पर लिख दे रहे हैं। ईथर का सामान्य सूत्र सी एच थ्री वन ओ, फिर इसके बाद सी एच थ्री, ठीक है, C H three O C H three, okay. चलो general formula of ether is, मतलब जो सामान्य सूत्र जनरल फॉर्मूला, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है प्रोटीन का बहुलक है, protein is the polymer of, protein का बहुलक क्या हो जाता है, अमीनो एसिड, ठीक है, क्या हो जाएगा गाइस, अमीनो एसिड, ठीक है, अमीनो एसिड, ठीक है, अमीनो एसिड, ओके हो गया। चलो ये वाला भी हो गया। अब आ जाते हैं अपनी मैचिंग्स पर। ये मैचिंग गाइस लिटरली बहुत टफ लेवल पे पहुंची गई, पूछी गई हैं, बहुत ज़्यादा टफ लेवल पर, ठीक है।
ये तो इजी है, ठीक है। मोलरता जो अपना हो जाएगा, जो मोलरता होगा तो उसका आंसर तो हो जाएगा आ, ये वाला, ठीक है, मोल डी एम क्यूब, ये फर्स्ट का आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। सेकंड जो मोललता है, ठीक है, मोललता ये हो जाएगा अपना सेकंड वाले का मोल किलोग्राम इनवर्स, ठीक है। थर्ड आ जाता है स्टार्च, स्टार्च का हो जाएगा अपना पॉलीसेक्राइड। ये आपको आंसर्स अपनी एनसीईआरटी में ढूंढने से भी नहीं मिलने वाले हैं ना, क्योंकि थोड़ा सा टफ लेवल पर पूछे गए हैं ये, मतलब आप बुक में ढूंढते रहोगे बहुत मुश्किल से ही मिल पाएंगे ना। उसके बाद आता है विटामिन, विटामिन का क्या हो जाएगा, एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, क्या हो जाएगा, एस्कॉर्बिक अम्ल। फिर डायक्टिस, ठीक है, डायक्टिस का क्या हो जाएगा, डायक्टिस का हो जाएगा स्टार्च को, है ना, स्टार्च को शक्कर में परिवर्तित करना, क्या हो जाएगा, स्टार्च को शक्कर में परिवर्तित करना, ये हो जाएगा फिफ्थ वाला। उसके बाद फाइब्रोजिनिन, ठीक है, सिक्स्थ वाले का आपका हो जाएगा, सिक्स्थ वाले का हो जाएगा रक्त का थक्का बनना, ठीक है। इसका आपको वैसे बताएं कि जब किसी को जैसे आ, ना, जैसे ना, ठंडियों में नहीं नाक फूट जाती है तो फिर इसी का फाइब्रोजेनिन का यूज़ किया जाता है कि खून रोकने के लिए एंड वो सब चीज़ें, ठीक है। तो ये हो गया सिक्स्थ। जब आप लोग थोड़ी आगे पढ़ाई करोगे ट्वेल्थ के बाद, ठीक है, नीट वगैरह की प्रिपरेशन या फिर आ, है ना, तो उस चीज़ में आपको मिलेगी, ठीक है, बायोलॉजी लाइन में आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलेंगी आगे चलकर। ओके, नेक्स्ट आ जाता है दूध में पानी पाई जाने वाली शर्करा, तो ये हो जाएगी लैक्टोज, ये सेवेंथ का सामने ही सामने आंसर है। तो गाइज ये हमारे आंसर हो गए कि फर्स्ट ये, सेकंड ये, उसके बाद थर्ड ये, फोर्थ ये, एंड देन फिफ्थ ये, सिक्स्थ ये, एंड देन सेवेंथ ये। ओके चलो, तो अब बात करते हैं नेक्स्ट, यानी कि one word type question. Guys क्या करना है, वन वर्ड टाइप क्वेश्चन करना है एक शब्द में, ठीक है। पीपीएम में सांद्रण क्या है, इसके लिए अपन लोग कॉपी में लिख लेते हैं, आपके कॉपी में सही रहेगा, है ना, बेटर रहेगा उससे। चलो पीपीएम में सांद्रण क्या है, तो ये रहा इसका आंसर। किसी आयतन का वह एक सूक्ष्म भाग जो उसे 10 लाख हिस्सों में बांटने के बाद मिलता है। समझ आया ना, यही होता है पीपीएम में सांद्रण। आपने इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं वो भी पता होना चाहिए, पार्ट्स प्रति मिलियन है ना। चलो पार्ट्स पर मिलियन प्रति है ना। ओके नेक्स्ट आ जाता है alcohol H G C L two तथा के एल के विलयन को कहते हैं, तो वो कहते हैं नेस्लर अभिकर्मक। क्या कहते हैं गाइज, नेशनल नेस्लर अभिकर्मक, ठीक है, नेशनल नहीं नेस्लर। ओके चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कैलोमल का सूत्र है, कैलोमल का सूत्र ये वाला है थर्ड वाले का, कैलोमल का सूत्र है तो उसका हो जाएगा H G two C L two. क्या हो जाएगा, H G two C L two. फिर उसके बाद परिशुद्ध एल्कोहल किसे कहते हैं, परिशुद्ध एल्कोहल तो वो कहते हैं विशुद्ध एल्कोहल जिसमें जल की मात्रा बिल्कुल नहीं पाई जाती है उसे परिशुद्ध एल्कोहल कहते हैं। मतलब जिसमें जल की मात्रा बिल्कुल नहीं पाई जाती उसे क्या कहते हैं, परिशुद्ध एल्कोहल। कोल्बे श्मिट अभिक्रिया लिखिए, क्या करना है, कोल्बे श्मिट अभिक्रिया लिखना है। तो इसमें ओनली अभिक्रिया लिखने को बोल रहा है। तो वसीय अम्लों के सोडियम अथवा पोटेशियम लवणों का विद्युत अपघटन कराने एनोड पर हाइड्रोकार्बन यानी कराने हेतु एनोड पर हाइड्रोकार्बन प्राप्त होते हैं। इस अभिक्रिया को कोल्बे अभिकर अभिकर्म क्रिया कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? कोल्बे स्मिट अभिक्रिया कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जल में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? गाइस तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? तो विटामिन बी होता है और विटामिन सी होता है। फिर नेक्स्ट आ जाता है अमीनो एसिड को कौन सा बंध जोड़ता है? तो वो हो जाता है पेप, पेप्टाइड बंध जोड़ता है, ठीक है। कौन सा बंध जोड़ता है? पेप्टाइड बंध। गाइस फाइनली हमारे यहाँ पर पार्ट वन खत्म हुआ, ठीक है। पार्ट टू के लिए आपको सब्सक्राइब और कमेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको चलो क्वेश्चंस कुछ दिखा देते हैं कि ये क्वेश्चन आप समझ जाओगे कि ये क्वेश्चन भैया हाँ हमारे आने हैं। ओम लॉ, कोलराउश नियम, फेराडे, लिथियम बेरिलियम वाले क्वेश्चन, ये इतने डेंजर डेंजर अभी तो न्यूमेरिकल है, मैं आपको यहीं से दूर से दिखा देता हूँ। ऐसे ऐसे न्यूमेरिकल आने हैं ना कि आप सबको क्या ही बताएं, लेकिन वो सभी का Solution आपको इसी चैनल पर मिलेगा, toppers solution पर। तो चैनल सब्सक्राइब एंड एक कमेंट जरूर करके जाना है। ओके गाइज, chemistry का पेपर बहुत अच्छा जाएगा, बस आप ये वीडियोस फॉलो करते रहना। आज जितनी भी वीडियोस आएंगी सभी को वॉच करना, अच्छे से वॉच करना। मैं गारंटी देता हूँ आपका पेपर बिल्कुल ख़राब नहीं जाएगा फिजिक्स की पेपर की तरह, ठीक है। फिजिक्स का पेपर कुछ बच्चों का बहुत ख़राब गया, जिन्होंने पूरी वीडियोस नहीं देखी उनका बस ख़राब गया, एंड जिन्होंने पूरे वीडियोस देखे उनके एक के तो पेरेंट्स फ़ोन लगा रहे थे कि हमारे बच्चे को हमें एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतना अच्छा पेपर जाएगा, वो आके इतना खुश था। तो बस आप लोगों को भी बहुत अच्छे से वीडियोज़ देखना है, अच्छे से करना है, तो लिटरली आपकी बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। Okay guys, thank you so much for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। तो चैनल को सब्सक्राइब एंड कमेंट जरूर कर देना। ओके।